कई लोग बोलते हैं कि हमारे प्रिंटर में कुछ इस तरह की फोटो आती है जैसे मान के चलते हैं यह ऐसी फोटो है तो फिर वह उनकी फोटो प्रिंटर में ऐसे हो जाती है और कई लोगों का मानना यह है कि जो एक्षन बनाते हैं तो एक्षन बनाने के बाद में उनके साथ सा होता है तो ऐसा नहीं है हम आपको यहां पर बता रहे हैं कि अगर आपके पास ऐसी फोटो है और ऐसे हो जा रहा है तो उसका कार्ण क्या है यहां पर आपके पास प्रेंटर में सेटिंग करने की जगरत रहती है हमें पता है कि आलमोस्ट लोगों को यह पता रहता है प्रें कि में और फोटो बनाया और हमारी फोटो बन गया अब हमें यहां पर क्या करना होता है यहाँ अब अगर आप देखेंगे तो आपको प्रिंटिंग की क्वाल्टी है वो कैसे होती है यहां से देखें सबसे पहले आप कहा जाते हो प्रेंट बाले ओपसन में जहां पर आपको प्रेंट करना होता है तो आपको फोटो यह फ्रेंट होके आजाती है पर आपके लिए बाद बताते हैं कि ऐसा करना बिल्कुल भी ठीक नहीं होगा अगर आप ऐसा डिरेक्ली यहां से प्रिंट करते हो तो आपकी जो क्वालिटी है बहुत बेकार आईगी देखे कैसे कि बती है तो आपके पास नंर्म यहां प्रॉपर्ट यहां पर अपर फोर्ट यहां पर किलिक करते हैं तो यहां पर अपनों आपको देखने को मिलते हैं जैसे तो इतना करने के बाद में ही आपको निंग कर देना है अगर अगर आप फोटो कॉपी बाला पेज डालते हैं तो आपको प्लैन पेपर सेलेट करना है अगर nella फोटो कॉपी बाला लेकिन अगर आप फोटो बाला मतलब फोटो प्रेंट बाले डालते हैं तो यहाँ bạn फोटा ने लेकर आप पर करना है और यह से बाद में भी आपको प्रेंट करना है साथी साथ आप को और बताते हैं कि अगर आप प्लेय कर रहा हुआ हो शाफ नहीं आ रखना है लेकिन अगर आप फोटो प्रेंट कर रहा है तो आपको अब ग्लोसी रखना इसके बाद में एक और सेटिंग होती है यहां पर लिखा यह देखिए क्वाल्टी उसके नीचे पेपर टाइप की नीचे लिखा क्वाल्टी यहां पर सेलेक्ट है जो आपका स्टेंडर रहे हैं अब अगर आप इस टैंडर क्वाल तीपर कर देंगे तो आपको फटा फट यहां से मतलब नंकलर यहां चैक कुछ सेकने जिसके लूपर और कह सब्सुन्रकों बैकर क्वाल्टी इसके बाद आता है जिसमें आपकी क्वालिटी बस जो कलर दिखते हैं लेकर क्वालिटी नहीं आती है इसके बाद यो नीची का उप्सन रहता है हाई अगर आप इसको करेंगे तो आपकी क्वालिटी बढ़ जाएगी पचीस परसेंट क्वालिटी आपकी बढ़ जाएगी लेकिन और आप क्वालिटी ब चींजें कर लिया उसके बाद प्रेंट दीजें तो फिर आप खुछ कर के दिख लीजी यह हुए कि अगर आपकी कृमेंट व पर रहा है डोकुमेंट्स हो UX टो तो प्लीस एक बारा कि कमेंट में जरूर बताईए कि हाँ आपका बताया हुआ स्टैटिक बिल्कों काम कर रहा है ताकि यह उन लोगों को कमेंट पढ़ने में बिस्वास हो सके जो लोग बिस्वास नहीं करते वीडियों में देखकर तो आप जरूर कमेंट कीजिएगा क्योंकि आपके रिस्पॉंस कि यह नहीं आप